हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको बहुत सिंपल तरीके से स्टोर बैग बनाना बताऊंगी। तो ये देखो, मैंने पीस को तैयार कर लिया है और मैंने इस पीस में रबर सीट का यूज़ किया है। आप चाहो तो राइस बोरी का फॉर्म का भी यूज कर सकते हो। आप इसे साड़ी रखने के लिए और कपड़े रखने के लिए यूज कर सकते हो। तो ये देखो, मैंने आपको पूरा पीस दिखा दिया है। अब इसकी मैं आपको लंबाई और चौड़ाई बताऊंगी कितनी ली है मैंने। तो पहले मैं आपको इसकी चौड़ाई बता रही हूँ, सोलह इंची की चौड़ाई है। अब इसकी मैं लंबाई नापूंगी। लंबाई है इसकी तीस इंची की। तो लंबाई चौड़ाई मैंने आपको बता दी है। अब इसमें हमें क्या करना है, इसकी हमने साइड भी तैयार कर ली थी। तो ये देखो, मैंने आपको साइड की लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ कितनी है। छः इंची की चौड़ाई है इसकी। अब हम लंबाई नापेंगे। तो ये देखो, मैं आपको लंबाई नाप के दिखा रही हूँ कितनी है। तो इकतालीस इंची की लंबाई है इसकी। तो ये देखो, आपको मैंने इसकी चौड़ाई लंबाई बता दी। अब इसे हमें अटैच कैसे करना है, तो ये देखो पीस को हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड कर लिया मैंने। अब यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे बीच में। तो बीच में मैंने निशान लगा लिया है। अब हम बड़े वाले पीस में भी निशान लगा लेंगे बीच में। तो यहाँ पे देखो मैं निशान लगा रही हूँ, दोनों साइड पे हमें निशान लगा लेना है। तो निशान हमने लगा लिया है। अब इसको देखो हमें इस तरीके से अटैच करना है। यहाँ निशान से दोनों निशान मैंने मिला लिए हैं। अब यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई मैं लगा रही हूँ सीधी साइड से ही। इसमें हमें पाइपिंग लगाएंगे, इसलिए हम सीधा सिल रही हूँ इसको। तो ये देखो इस तरीके से हमें एक बार सिलाई लगा ली। अब इसे हमें पूरे पीस पे सिलाई लगा लेनी है इसी तरीके से जैसे मैं लगा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे हम इस तरीके से नाप लेंगे। हमारा अगर साइड जो बनाई है हमने वो एक्स्ट्रा ना हो इसलिए। तो यहाँ पे देखो मैंने आगे की साइड निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे हमें इस तरीके से पीस को फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसकी हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे देखो मेरी डेढ़ इंची की एक्स्ट्रा पट्टी है, उसकी मैंने कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे इसी को मोड़ के हम सिलाई लगा लेंगे। तो आपको मैं सिलाई लगा के भी दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मैंने सिलाई लगाई है। तो ये देखो एक साइड हमारी इसमें अटैच हो गई है। तो इतना तो हमारा ये बॉक्स बन गया है। अब दूसरी साइड से हमें चैन इसमें अटैच करनी है। तो पहले हम चैन लगा लेंगे। अब तो पहले मैं ऊपर वाले हिस्से पे चैन लगा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने निशान लगा लिया है। अब चैन को हमें देखो इस तरीके से रखना है। ये मैंने रखा। अब यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। तो मैं आपको सिलाई लगा के दिखा रही हूँ किस तरीके से मैंने इसमें चैन अटैच की है।
तो ये देखो पूरी चेन मैंने अटैच कर ली। अब हमें दूसरे वाले हिस्से पे अटैच करनी है जो साइड है। तो यहाँ पे देखो हमें इस तरीके से लगानी है उल्टा करके बॉक्स को। तो यहाँ मैंने उल्टा कर लिया है। अब यहाँ पे कॉर्नर मिला के हमें सिलाई लगानी है। तो आपको मैं अब देखो सिलाई लगा के दिखाऊंगी किस तरीके से हमने सिलाई लगाई है इस पर। तो यहाँ देखो हमने सिलाई लगा ली है। अब इस पर लगाएंगे हम टॉप सिलाई। तो इस पीस को हम अलग अलग कर लेंगे अब। तो यहाँ से मैं अलग अलग कर लूँगी पीसों को दोनों को। तो अलग मैंने कर लिए हैं। अब हम टॉप सिलाई लगाएंगे इस पर। तो यहाँ मैं आपको टॉप सिलाई लगा के दिखा रही हूँ किस तरीके से मैंने लगाई है। तो यहाँ मैंने टॉप सिलाई लगा ली। अब इसमें हमें रनर डालेंगे। तो ये देखो रनर मैं अब डाल रही हूँ दोनों साइड से। तो रनर मैंने डाल लिए हैं। अब चैन भी इसमें अटैच हो गई है हमारी। अब इसमें हमें पाइपिंग लगानी है। अब इसमें हम पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग के लिए मैंने कपड़ा ले लिया है। अब यहाँ पे देखो इस तरीके से फोल्ड करके अब यहाँ हम सिलाई लगा लेंगे। तो इसको मैंने इस तरीके से रखा कॉर्नर से। अब यहाँ पे मैं आपको सिलाई लगा के दिखा रही हूँ किस तरीके से मैंने लगाई है सिलाई। इस कॉर्नर को हमें देखो इस तरीके से दबाना है। अब पूरे पे हमें इसी तरीके से सिलाई लगानी है। तो सिलाई हमने एक साइड लगा ली है। आपको देखो ये पूरा मैं बॉक्स दिखा दे रही हूँ। अब इसमें हमें फोल्ड करके करनी है पाइपिंग। तो ये देखो इस तरीके से दोनों कॉर्नर को मिलाया। मिलाने के बाद हम हम इसे फोल्ड करके लगा देंगे अब सिलाई इस पर। तो ये फोल्ड कर लिया मैंने। अब यहाँ कॉर्नर से हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से मैं पूरे पे पाइपिंग लगा लूँगी। तो पाइपिंग मैंने इसमें अटैच कर ली है। अब इसमें हमें हैंडल अटैच करेंगे। तो यहाँ पे हम बीच में हैंडल अटैच करेंगे। तो ये देखो हैंडल भी मैंने तैयार कर लिया था। अब यहाँ पे हमें इस तरीके से रख के और दोनों साइड से सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखो हैंडल मैंने अटैच कर लिया है। कितना अच्छा हमारा स्टोर बैग बना है। और देखो पाइपिंग से इतना कितना प्यारा लुक आया है। और देखो हैंडल भी हमारा कितना अच्छा लग रहा है। आपको मैं अंदर की साइड से खोल के दिखाती हूँ। तो ये देखो मैं आपको ये खोल के दिखाती हूँ। इसमें आराम से हमारी सात आठ साड़ियाँ आराम से आ जाएंगी और बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ रखी रहेंगी हमारी इसमें। तो ये देखो काफ़ी मीडियम साइज़ का मैंने आपको स्टोर बैग बना के दिखा दिया बहुत सिंपल तरीके से। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.